हेलो एवरीवन वेल्कम तू सिम्रेन आये सेकेल में आज का जो टॉपिक है वह कहा है अगनी प्राइम मिसाइल के बरे में अगनी प्राइम मिसाइल यह नियूज में क्यों था है इंडिया ने सक्सेसफ़ली क्या कर लिया इसको टेस्ट फाय कर लिया है फ्रम दा एपीजय कैनिस्टर्ड मिसाइल कम अब लग्या होता है यह क्या होगा एक बॉक्स होगा उसके अंदर क्या है मिसाइल को रखा जाएगा तांकि हम इसको क्या क्या कर सकें from one place to another वह है जादा डिएरेबल होती है एजिली हम क्या कर सकते है उसको फाय कर सकते है यह क्या सर्फेस तू सर मिऩाल और व्लास्टिक मि सेल है एक सिक्स्थ वेरियंट है अगनी मिसाइल सीरिस का अंढ़र इंटीग्रेटेड गाइडर ड्रोप्रोग्रंव अब ये ऐसा नहीं है कि ये अगनी 5 का advanced version है अगनी 6 वो नहीं है ये मत confuse करना कि ये अगनी 6 को ही अगनी प्राइम बोलते हैं बट ये गलत बात है ये क्या है अगनी 1 और अगनी 2 के बीच में क्या है अगनी प्राइम मिसाल है इसकी जो range है वो क्या 1000 से 2000 km है अगर इसकी dimensions की बा 50% less than the Agni 3 missile इस missile की strength क्या है ये क्या करेगा इंडिया को strengthen करेगा इंडिया's credible deterrence capabilities को अब ये सिफ अगनी की और भी जो variants है वो क्या है वो कौन-कौन से अगनी 1 जो अगनी 1 है वो क्या मेडियम रेंज ब्लास्टिक मिसाल है जिसकी range के 700 से 800 km है अगनी 2 के है मेडियम रेंज ब् इसलिए जो अगनी प्राइम है वो के अगनी 1 और अगनी 2 के बीच में आती जिसकी range के है 1000 से 2000 km है जो अगनी 3 है वो के intermediate range की है इसकी जो range है वो के greater than 2500 km है बट कुछ जो प्रापर्टी से अगनी प्राइम की वो अगनी 3 से भी ज्यादा है अच्छी है जैसे कि उसका weight कम है ज अगनी 5 के इंटर कॉंटिंटर ब्लास्टिक मिसाल है गर्टे देन 5000 km है अगनी 6 के है इंटर कॉंटिंटर ब्लास्टिक मिसाल है यह जिसकी range के है 11,000 से 12,000 km अब यह जो अगनी मिसाइल है यह कौन सी प्रोग्रम के अंदर हमने लांच की थी Integrated Guidance Missile Development Program इसके अदर 5 मिसाइल उसको याद करने की ट्रिक क्या होती है पटना P for Prithvi missile, A for Agni, T for Trishul, N for Nag missile, A for Akash missile This is all about the Agni Prime missile. Thank you